नमस्ते ट्रेडर्स, आप सभी का मैं एक बार फिर से नई वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वीडियो एक लर्निंग वीडियो होने वाली है, पर ये वीडियो मैं बिगिनर्स को ध्यान में रखते हुए बना रहा हूँ। वैसे हमारे इस चैनल पर हम बहुत सारी एडवांस बातें डिस्कस करते रहते हैं, पर मैंने सोचा एक वीडियो बिगिनर्स के लिए भी बनाई जाए। तो ये उनके लिए है जिनको ट्रेडिंग के बारे में नहीं पता है। तो अगर आप stock market में नए आए हैं और आप ये जानना चाहते हैं कि ट्रेडिंग क्या होती है, ट्रेडिंग intraday trading क्या होती है, ट्रेडिंग मुझे करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, या फिर अब तक आप इन्वेस्टर थे और अब इन्वेस्टिंग से ट्रेडिंग में स्विच होना चाहते हैं, तो उसके बारे में ये बेसिक इन्फॉर्मेशन वीडियो जिसमें मैं आपको मार्केट के बारे में बेसिक बताऊंगा। तो अगर आपको इसके मतलब आप अगर एक ट्रेडर हैं, प्रोफेशनल, आपको चीज़ें पता है, तो भी आप यहाँ पर चाहें तो रुक कर देख सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर आपके काम की ज़्यादा चीज़ें नहीं मिलेंगी। ये वीडियो बेसिकली उनको देखकर बनाई गई है जो यहाँ पर नई ट्रेडिंग स्टार्ट करना चाहते हैं। तो चलिए अब हम इस बात को इस डिस्क्रिप्शन के साथ, इस डिस्क्लेमर के साथ स्टार्ट करते हैं। तो चलिए मान लीजिए कि आप अभी तक इन्वेस्टिंग करते थे और आप यहाँ पर नया नया ट्रेडिंग करने आ रहे हैं, तो आपके मन में कई सारे सवाल होंगे कि ट्रेडिंग होता क्या है, intraday trading क्या है। लोग बोलते हैं intraday trading gambling है, तो क्या सच में intraday trading gambling होता है? क्या intraday trading में बहुत ज़्यादा रिस्क होता है? क्या हमेशा लॉसेस ही होते हैं या क्या प्रॉफिट पॉसिबल भी है? तो इन्हीं सब क्वेश्चंस को देखेंगे। और आपके उनमें ये भी क्वेश्चन होगा कि intraday trading करें तो करें कैसे, मतलब जो टेक्निकल्स होते हैं कि आखिर अच्छा इन्वेस्टिंग तो मैं कर लेता हूँ, ट्रेडिंग मुझे करना है तो मैं कौन सा ब्रोकर यूज़ करूँ, किस प्लेटफॉर्म को यूज़ करूँ, क्या ट्रेडिंग के लिए सही रहेगा। तो वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। I hope इस वीडियो के एंड में अगर आप अभी नए बिगिनर और स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे intraday trading को लेकर। तो चलिए अब बिना किसी देरी के हम अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो आप चाहे तो लाइक भी कर दीजिएगा बाद में, लाइक ज़रूरी नहीं है वैसे, पर अगर आपको ट्रेडिंग के बारे में और ज़्यादा चीज़ें जाननी है तो आप चैनल को चेकआउट ज़रूर कर सकते हैं। यहाँ पर हम बहुत सारे कॉन्टेंट ऐसे लाते रहते हैं ताकि आप लोगों को हेल्प हो सके। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। बेसिकली intraday trading होता क्या है? आप अगर अभी तक एक इन्वेस्टर थे तो बेसिकली इन्वेस्टिंग में क्या होता है, हम एक कंपनी के फंडामेंटल्स को देखते हैं। फंडामेंटल्स मतलब उस कंपनी का बिजनेस कैसा चल रहा है, उसकी रेवेन्यू, प्रॉफिट, बाकी सारी चीज़ें हम देखते हैं। बहुत सारे चीज़ें होते हैं जो फंडामेंटल्स में आते हैं। उसके लिए हमें किसी मतलब इन्वेस्ट करने के लिए हमें कंपनी का चार्ट देखने का ज़रूरत नहीं होता। चार्ट मतलब जो टेक्निकल्स होते हैं कि हम चार्ट खोल के देखें, उसमें इंडिकेटर्स लगाएं, वो सब ज़रूरत नहीं होता है। तो बेसिकली आप बिना चार्ट देखे कंपनी के फंडामेंटल बेसिस पे कंपनी का बैलेंस शीट वो सब देख के हम इन्वेस्टिंग करते हैं। पर ट्रेडिंग इससे अलग है। इन्वेस्टिंग में हमारा जो व्यू होता है वो लॉन्ग टर्म व्यू होता है। लॉन्ग टर्म मतलब एक साल, दो साल, तीन साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, लॉन्ग टर्म व्यू होता है। और ये सही बात है, ये जो बात है कि लॉन्ग टर्म में जो कंपनीज होती है वो टेक्निकल के बेसिस पर नहीं चलती, वो चार्ट के बेसिस पर नहीं चलते, वो केवल और केवल फंडामेंटल के बेसिस पर चलती है। तो इन्वेस्टिंग का फंडा ये है कि कंपनी को तलाशो, कंपनी को ढूंढो, कंपनी की खामियां और खूबियां ढूंढो, उसके हिसाब से ट्रेड लो। लेकिन यहाँ पर जब हम ट्रेडिंग में आ जाते हैं तो ट्रेडिंग एक शॉर्ट टर्म वाली चीज़ है। यहाँ पर हमें हमारा कोई लॉन्ग टर्म व्यू नहीं होता, यहाँ हमारा शॉर्ट टर्म व्यू होता है। और अगर आप intraday trading कर रहे हैं तो intraday trading सबसे शॉर्टेस्ट ट्रेडिंग फॉर्मेट होता है कि हम एक दिन में ही चीज़ों को खरीदते हैं और एक दिन में ही बेच देते हैं। यानी जो हमारा व्यू है किसी भी चीज़ को लेकर वो कुछ मिनट कुछ घंटों तक का ही रहता है।
तो बेसिकली ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग में यही फ़र्क है कि ट्रेडिंग के लिए हमें चार्ट ज़्यादा देखना पड़ता है, हमें टेक्निकल ज़्यादा देखने पड़ते हैं, हमें कंपनी के फंडामेंटल से मतलब नहीं होता है। ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ जो इन्वेस्टिंग बैकग्राउंड से आ रहे हैं यहाँ पर और वो यहाँ पर ट्रेडिंग स्टार्ट करना चाहते हैं। तो अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो आप एक ख़राब फंडामेंटल वाली कंपनी में भी बढ़िया चार्ट देखकर प्रॉफिट कर सकते हो। तो सेकेंड चीज़ हमें यहाँ पर आता है कि अगर आप अभी ट्रेडिंग स्टार्ट कर रहे हो और अब तक इन्वेस्टिंग करते थे आपको नहीं पता, तो आपको सबसे पहले यहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस सीखनी पड़ेगी। आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखनी पड़ेगी, आपको ये सीखना पड़ेगा कि चार्ट हम कैसे देखते हैं, आखिर हम चार्ट को कैसे देखें, आखिर हम अपना रिस्क मैनेज कैसे करें, अपने कैपिटल को कैसे मैनेज करें। ठीक है, रिस्क मैनेजमेंट, कैपिटल मैनेजमेंट वाले सब आपने इन्वेस्टिंग में भी सुने होंगे। और अगर आप एकदम नए आए हैं तो आप चार्ट से भी पहले इन शब्दों को देखें कि आखिर हम मार्केट में रिस्क अपना कैसे मैनेज करते हैं, आखिर जो पैसा हम मार्केट में लेके आ रहे हैं उसको कैपिटल कहते हैं, उस कैपिटल को आप कैसे मैनेज करते हो। तो चार्ट, जो चार्ट रीडिंग है ना, चार्ट रीडिंग हो गया, टेक्निकल्स हो गए, उसको सीखने से भी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है रिस्क मैनेजमेंट और कैपिटल मैनेजमेंट सीखना। बहुत सारे बिगनर्स ऐसे होते हैं जो मार्केट में आते हैं बिना किसी नॉलेज के और उनको इस चीज़ की नॉलेज एकदम नहीं रहती है, तो इसलिए उनका कैपिटल बहुत जल्दी उड़ते रहता है। इन्वेस्टिंग में क्या होता है, इन्वेस्टिंग में अगर आप किसी एक गलत कंपनी में फंस जाते हो तो हो सकता है वो कंपनी दो साल तक नीचे जाते रहे, पर दो साल के बाद वो ऊपर चलना शुरू हो तो यहाँ पर आप उसे प्रॉफिट में ही कट करो, क्योंकि यहाँ आपका लॉन्ग टर्म व्यू है। पर intraday trading में हमारा कोई लॉन्ग टर्म व्यू नहीं होता। अगर यहाँ हमारे अगेंस्ट कोई ट्रेड जा रहा है, हमें अपना स्टॉप लॉस लेके निकलना होता है। तो अगर आप एक नए ट्रेडर हैं तो रिस्क मैनेजमेंट और कैपिटल मैनेजमेंट तो सबसे पहले सीखिए। अगर आप ये दोनों चीज़ सीख लेंगे ना तो आप मार्केट में सस्टेन कर पाएंगे। ट्रेडिंग एक ऐसा बिजनेस है, मैं अभी आपको बताऊंगा ट्रेडिंग और गैम्बलिंग में क्या फ़र्क है। तो बेसिकली अगर आप अभी सीखना चाहते हो तो आपको पहले टेक्निकल एनालिसिस सीखना पड़ेगा, चार्ट सीखना पड़ेगा, रिस्क मैनेजमेंट और कैपिटल मैनेजमेंट सीखना पड़ेगा। यहाँ पर फंडामेंटल के बेसिस पे हम ट्रेड्स नहीं लेते हैं, यहाँ पर हमें चार्ट रीडिंग करनी आनी चाहिए। तो ये हमारा पार्ट हो गया टेक्निकल एनालिसिस का। नेक्स्ट मैं बता रहा हूँ is trading gambling, इसका मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझा रहा हूँ, ठीक है। क्या ट्रेडिंग गैम्बलिंग है, मतलब आपने बहुत सारे बड़े बड़े इन्वेस्टर्स को बोलते हुए सुना होगा, जैसे राकेश झुनझुनवाला को, बहुत सारे, कि ट्रेडिंग तो करना ही नहीं चाहिए, intraday trading बहुत ख़राब है। पर ये सच्चाई नहीं है। ये बेसिकली सारे जो भी आपको बड़े ट्रेडर्स दिखते हैं ना, वो सब अपना पैसा, आपको पता है राकेश झुनझुनवाला क्या बोलते हैं, वो खुद ये बोलते हैं कि मैं मार्केट में पाँच हज़ार लेके आया था और पहले मैंने पैसे ट्रेडिंग से कमाए हैं, मैंने पैसे ट्रेडिंग से कमाए और फिर मैं इन्वेस्टर बना। तो इन्वेस्टिंग करने के लिए हमें कैपिटल की ज़रूरत होती है ना। तो अगर आप लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे हो किसी दूसरे फील्ड में, वहाँ से आपके पास कैपिटल है तो आप इन्वेस्टिंग करिए, क्योंकि ट्रेडिंग एक स्किल है। इन्वेस्टिंग जो है, इन्वेस्टिंग हम कर सकते हैं, इन्वेस्टिंग के लिए कुछ फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स वगैरह पढ़ लिए, पर जो ट्रेडिंग है वो एक बहुत स्किल है, ये एक तरह का आर्ट है, ठीक है। तो आप, आपको इसका आर्टिस्ट बनना पड़ेगा तो ही आप ट्रेडिंग में सक्सेसफुल हो सकते हैं। ट्रेडिंग एक प्रोफेशन की तरह है। इन्वेस्टिंग क्या है, इन्वेस्टिंग एक पार्ट टाइम भी कर सकते हो आप, वो आपका एक साइड हॉबी भी हो सकती है, पर जो ट्रेडिंग है वो ट्रेडिंग एक फुल टाइम प्रोफेशन है, इसमें आपका टाइम आपको डिवोट करना पड़ेगा। बेसिकली ट्रेडिंग गैम्बलिंग का बात कर रहे थे, तो आप रोड पर गाड़ी तो ड्राइव करते ही होंगे, कार तो आप रोड पर ड्राइव करते हो, कार हो गया या मोटर बाइक हो गए, तो रोड पे जब भी आप अपनी व्हीकल लेकर निकलते हैं तो वहाँ पर कितने सारे रिस्क रहते हैं। आपको चोट लग सकती है, आपके फाइन्स कट सकते हैं, आपको इंजरी आ सकती है, आपकी डेथ भी हो सकती है। मतलब सबसे हमारी कीमती चीज़ क्या होती है, लाइफ होती है ना।
तो उस लाइफ को रिस्क पर रख के हम हमेशा ड्राइविंग के लिए अपने घर से बाहर निकलते हैं। पर हमको पता है, हमको ये मालूम है कि मुझे ड्राइविंग आती है, मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस है, मुझे ड्राइविंग आती है, मैं सारे रूल्स फॉलो करता हूँ, तो मेरे साथ कुछ भी गलत होने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। तो ट्रेडिंग भी इसी तरीके से होता है। ट्रेडिंग में रिस्क बहुत ज़्यादा, लॉसेज सबके होते हैं, पर आप एक बार ड्राइविंग करना सीख जाओ ना, तो जो चीज़ हमें आता है उसमें हमारे रिस्क होने की प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है। तो ड्राइविंग जैसे हमें सीखना पड़ता है, उसी तरीके से ट्रेडिंग सीखना पड़ता है। डीमेट अकाउंट खुलवा के उसमें ट्रेड लेने से हम ट्रेडर नहीं बन जाते। और ट्रेडिंग गैम्बलिंग में मैं आपको एक और डिफरेंस बताता हूँ। ट्रेडिंग और गैम्बलिंग में एक जो बेसिक डिफरेंस है यहाँ पर, कि गैम्बलिंग में जो सक्सेस की प्रोबेबिलिटी है, जो सक्सेस की प्रोबेबिलिटी है वो हमारे हाथ में नहीं रहती है, वो हमारे कंट्रोल में नहीं है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें बाई चांस होती है, पर ट्रेडिंग में जो हमारे सक्सेसफुल होने की प्रोबेबिलिटी है वो हमारे हाथ में रहती है। मैंने आपको पहले बताया एक आर्ट है, जैसे ड्राइंग एक आर्ट है, क्रिकेट खेलना एक आर्ट है, उसी तरीके से ये भी एक ट्रेडिंग भी एक आर्ट है। तो यहाँ पर आप जितनी मेहनत करोगे उतना आप ग्रो कर सकते हो और आपके सक्सेसफुल होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ सकती है। तो ट्रेडिंग और गैम्बलिंग में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है, यहाँ पर ये चीज़ हमें क्लियर हो गया। दूसरा मैं दोबारा यहाँ पर बताना चाह रहा हूँ एक इंपॉर्टेंट फैक्टर कि कि आप कौन से पैसे मार्केट में लेकर आ रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है हमें समझना। जो पैसे आप लेके आ रहे हो ट्रेडिंग के लिए, सबसे पहले वो टेंशन फ्री पैसा होना चाहिए। टेंशन फ्री मतलब टेंशन फ्री हो गया, रिस्क फ्री मनी होना चाहिए। मतलब वो आपका ऐसा कैपिटल है जो आपने अपने लिए, मतलब वो आपके पास एक्स्ट्रा कैपिटल है, वो एक्सेस कैपिटल है, तो ही आप उसे मार्केट में लेके आए। अगर आप अपने सेविंग्स के पैसे मार्केट में ला रहे हो, अगर आप लोन लेके पैसे मार्केट में ले आ रहे हो, या फिर आप किसी से मांग के पैसे ले आ रहे हो, या फिर आपने जो इमरजेंसी फंड रखी थी वो पैसे ले आ रहे हो, तो ये सारी चीज़ आपको एक सक्सेसफुल ट्रेडर नहीं बनने देंगी। ज़रूरी वो है हमें एक्सेस फंड लेके आए, जो पैसा हमारे पास पड़ा हो, जो पैसा हम यहाँ पर गंवाने के लिए तैयार हो, वही पैसे हमें मार्केट में लेके आने चाहिए, तो ही हमारे लिए चीज़ें काम कर पाएंगी। I hope आप ये समझ रहे होगे। ये बहुत बड़ी गलतियां लोग करते हैं कि ऐसे फंड्स लेकर आते हैं बड़े बड़े रिटर्न्स देख के कि यार इतना रिटर्न मिल जाता है। तो जो भी आप बड़े बड़े यहाँ पर स्क्रीनशॉट्स वगैरह देखते हैं ना, वो उनको बहुत मेहनत के बाद मिलते हैं, इतनी बड़े प्रॉफिट्स पॉसिबल हैं, पर वो बहुत सालों के मेहनत के बाद मिलते हैं। तो स्टार्टिंग में अगर आप अपनी सारी कैपिटल लेके आओगे तो वो कैपिटल गिरना ही है, स्टार्टिंग में ड्रॉ डाउन सबके होते हैं। तो इसलिए आप कौन सा मनी लेके आते हो वो आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद मतलब ये तो साइकोलॉजिकल कुछ पॉइंट्स हो गए। अब मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कुछ टेक्निकल पॉइंट्स। टेक्निकल मतलब आपको कैसे प्लेटफॉर्म वगैरह यूज़ करना चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम टेक्निकल पॉइंट्स में देखें तो स्टार्टिंग में हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म यूज़ करना चाहिए जिसमें brokerage ना लगे। ऐसा क्यों यूज़ करना चाहिए? क्योंकि देखिए स्टार्टिंग में हम गलतियां बहुत करते हैं, तो मान लीजिए वैसे ही हमारे लॉसेस हो रहे हैं, प्लस अगर हमारे से brokerage कटते रहेगा तो हमारे जो लॉसेज है वो और मल्टीप्लाई होते रहेंगे। तो हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म यूज़ करना चाहिए जहाँ पर हमारा brokerage फ्री हो। बहुत सारे अभी प्लेटफॉर्म्स आते हैं, मैं आपको एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में बताऊंगा अभी थोड़ी देर में, जो brokerage फ्री के साथ आपको बहुत अच्छा सुविधा भी प्रोवाइड करता है, जिसमें आप ट्रेड्स अच्छे से ले सकते हो और बहुत सारे फीचर्स से देखेंगे अभी। तो बेसिकली हमें यहाँ पर ज़ीरो brokerage वाले अकाउंट्स को ज़्यादा प्रेफर करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर हमें brokerage नहीं कटेगा तो हमारा जो कैपिटल है वो थोड़ा सेव रहेगा, क्योंकि गलतियाँ तो हम स्टार्टिंग में करेंगे ही। तो अगर brokerage के साथ हमारा मतलब brokerage दीमक की तरह होता है जो आपको कैपिटल को धीरे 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 खा जाता है, तो उससे हमें बचना है यहाँ पर।
और बेसिकली जो सेकंड बात है वो ईजी टू यूज़ होना चाहिए। जो सेकंड चीज़ है वो है ईजी टू यूज़ होना चाहिए। अगर ईजी टू यूज़ नहीं रहेगा तो स्टार्टिंग में चीज़ें देखिए, क्योंकि देखिए ट्रेडिंग तो पहले ही कॉम्प्लिकेटेड है, तो आप चार्ट में दिमाग लगा रहे हो, आप साइकोलॉजी में दिमाग लगा रहे हो, आप एनालिसिस में दिमाग लगा रहे हो, और उसके बाद अगर आपका प्लेटफॉर्म भी कॉम्प्लिकेटेड हो गया यहाँ पर तो हमारे लिए प्रॉब्लम्स बढ़ जाती है कि मैं ट्रेड कहाँ लूँ, मैं इंटर कहाँ करूँ, मैं एग्जिट कहाँ करूँ, अगर मुझे आपको उसी में दिमाग लगाना पड़ रहा है। तो इसलिए ऐसा प्लेटफॉर्म भी यूज़ करना चाहिए जो बहुत आसानी से यूज़ किया जा सके, जो यहाँ पर brokerage फ्री हो और ईजी टू यूज़ हो। अब बेसिकली वहाँ पर आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाए, क्योंकि देखिए चार्ट जब हम यूज़ करते हैं हमको इंडिकेटर्स लगाने होते हैं, हमको चार्ट क्लियर देखना होता है, अपडेट्स वगैरह चाहिए, लैग नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं जो एक प्लेटफॉर्म के बीच में होनी चाहिए, एक प्लेटफॉर्म में होनी चाहिए जहाँ से आप अपनी ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो। तो बेसिकली मैं आपको यहाँ पर एम स्टॉक से इंट्रोड्यूस करवाना चाहूँगा। एम स्टॉक एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप brokerage फ्री ट्रेडिंग कर सकते हैं। मैं आपको उसके बारे में दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए एम स्टॉक डॉट कॉम है जहाँ पर आप बिना brokerage के, यहाँ पर देखिए zero brokerage and no hidden charges, इस पर आप ट्रेड कर सकते हैं। कोई भी यहाँ पर हिडन चार्ज नहीं है। यहाँ पर intraday आप ट्रेड करना चाहते हैं, डिलीवरी, डिलीवरी तो होता है जो आप पोजिशनल या स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हैं तो वो भी यहाँ पर फ्री है। और अगर आप यहाँ पर intraday करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर आपको zero brokerage देना पड़ेगा। अगर आप फ्यूचर्स एंड ऑप्शन में भी ट्रेड लेते हैं जहाँ पर brokerage थोड़ा हाई है, वहाँ भी आपको कोई भी brokerage नहीं लगेगा। साथ में करेंसी, म्यूचुअल फंड, बाकी सारी जगह भी brokerage फ्री है। नंबर ऑफ ऑर्डर्स में कोई लिमिट नहीं है, डेट ऑफ एक्सपायरी नहीं है। और यहाँ पर आपको सारे सब्सक्रिप्शन भी मिलते हैं। स्टार्टिंग में ये प्रॉब्लम हो जाता है कि हमें बहुत सारे हिडन चार्जेस के कारण कई सारे सब्सक्रिप्शन पे करने पड़ते हैं, तो यहाँ पर आपको कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लगेगा। यहाँ पर देखिए ऑलमोस्ट आप फाइव थाउजेंड brokerage पर बता, बचा सकते हैं। पर अगर आप यहाँ कैलकुलेट नाउ पर जाएंगे तो आपको यहाँ बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी जिसे आप brokerage कैलकुलेट कर सकते हो। और ये स्मार्ट है, सिक्योर, सुपर फास्ट। मैंने बोला एक ऐसा प्लेटफॉर्म हमें चाहिए जो ईजी टू यूज़ हो और यहाँ पर ऑनबोर्डिंग केवल पाँच मिनट में आपका अकाउंट ओपन हो जाए। काफ़ी आसान है यहाँ पर और बहुत सारे फीचर्स हैं यहाँ पर जो देखेंगे अभी हम। और अगर मैं इन ब्रांड के बारे में बता दूं तो एम स्टॉक मेरा एसेट का एक बैक्ड ब्रांड है जो बहुत सारे कंट्रीज़ में यहाँ पर है, लार्जेस्ट है एशिया में, फाइव कॉन्टिनेंट्स में यहाँ पर स्पेंड है। और यहाँ पर आप चाहे तो इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करके देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए एम टी एफ भी स्क्रीन आती है जो काफ़ी हेल्पफुल है नए ट्रेडर्स के लिए। अगर आप इन्वेस्टिंग, इन्वेस्टिंग से ट्रेडिंग आ रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो यहाँ पर मैंने देखिए लॉगिन कर लिया है, तो अगर आप लॉगिन करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसे दिखेगा। अब आपको ट्रेड कैसे लेना है मैं आपको वो बताता हूँ। मान लीजिए यहाँ पर आप बजाज फाइनेंस आपको बाई करना है। यहाँ पर तो पहले बात आप सर्च कर सकते हो, आपको जो भी चीज़ यहाँ पर बाई करनी है। मान लीजिए आपको यहाँ पर टाटा मोटर्स बाई करना है आपको, तो यहाँ पर हम टाटा मोटर्स को सर्च करेंगे और यहाँ पर देखिए हम वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। वॉच लिस्ट में हमने यहाँ पर ऐड कर लिया और फिर उसका देखिए यहाँ पर ऐड होगा। फिर अगर आप यहाँ बाइंग पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर अगर हम बाइंग में क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये विंडो खुल के आ जाती है। इसी विंडो के थ्रू हमें बाइंग करना है। यहाँ पर हमें अपनी क्वांटिटी ऐड करनी है, यहाँ पर प्राइस ऐड करना है। और अगर आप लिमिट में बाई करते हैं तो, और यहाँ पर मार्केट में करते हैं तो, और आपको अगर ट्रेडिंग करनी है तो आपको यहाँ क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर आके अपना प्राइस मार्केट में आप किस भाव में बाई करते हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको बिड क्वांटिटी भी बता देती है। साथ में इस प्लेटफॉर्म की खासियत ये है कि इसमें आपको इंटरनेशनल जो इंडिसेस हैं वो भी देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको सारे इंटरनेशनल इंडिसेस देखने को मिल रहे हैं और इंडिया के भी इंडेक्सेस हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इस जगह पर आप देखेंगे इंडिया के इंडेक्सेस भी हमें देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पर साथ में F I I D के कितने मनी इनपुट है, मनी आउटपुट है, वो भी आपको देखने को मिल जाता है। साथ में ये है कि यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन, मान लीजिए किसी दिन आप भूल जाते हो ये डेटा वगैरह चेक करना है, तो आपको नोटिफिकेशन देखिए यहाँ पर डेटा ये खुद बता दे कि आप डेटा देख लो यहाँ पर। तो यहाँ पर आप वॉच लिस्ट बना सकते हैं, अपने ऑर्डर्स को यहाँ पर देख सकते हैं, आपके क्या क्या ऑर्डर लगे, अपने ओपन पोजीशंस को देख सकते हैं, पोर्टफोलियो फंड और म्यूचुअल फंड भी आप मैनेज कर सकते हैं यहाँ पर। तो बेसिकली एमस्टॉक ये काफ़ी सुपर फास्ट, अगर आप इसको फ़ोन में यूज़ करेंगे तो वहाँ पर और आसानी से हो सकता है। आपको पैसे ऐड करने के लिए यहाँ पर फंड ट्रांसफर में जाना होगा और आप यहाँ पे फिर अपने रिपोर्ट्स भी देख सकते हो, आपके कितने प्रॉफिट लॉस चल रहा है, वो न्यूज़ वगैरह आप यहीं से देख सकते हो, न्यूज़, आईपीओ, वो सारी चीज़ें आपको केवल एक ही प्लेटफॉर्म में यहाँ एमस्टॉक में मिल जाएगी। एमस्टॉक डॉट कॉम में डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से अकाउंट यहाँ ओपन करवा सकते हैं। वो कोई एफिलिएट लिंक नहीं है, वो डायरेक्ट लिंक है, आपको यहाँ पर इस वेबसाइट में आ जाएगा, आप वहाँ से अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। तो यही एक ऐसे प्लेटफॉर्म को हमें ज़रूरत होती है जो हमें ये सारी सुविधाएं प्रोवाइड करे। तो अगर आप अपनी साइकोलॉजी को, अगर आप अपनी साइकोलॉजी को सही कर लेते हैं, प्लस आप यहाँ पर चार्ट रीडिंग, टेक्निकल एनालिसिस सीख लेते हैं और प्लस आपके पास एक अच्छा प्लेटफॉर्म होता है, उसके बाद ही हमें intraday trading के बारे में कुछ सोचना चाहिए। और मैं आपको एक लास्ट में इंपॉर्टेंट पॉइंट ये बता दूं कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर ये होती है हाई एक्सपेक्टेशन। यहाँ पर हम मार्केट में बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लेके आते हैं। हमारी एक्सपेक्टेशन ये रहती है कि जैसे हम देखते हैं ना एक करोड़ का प्रॉफिट, चालीस लाख का प्रॉफिट, बीस लाख का प्रॉफिट, तो हमारी एक्सपेक्टेशन रहती है कि बहुत बड़े बड़े प्रॉफिट्स हम भी करने लगेंगे और इस एक्सपेक्टेशन के कारण हम रिस्क बहुत ज़्यादा लेते हैं। तो ये सबसे बड़ी गलती है। स्टार्टिंग में जब आप आ रहे हो तो आप ये एक्सपेक्ट करो कि जितना मतलब स्टार्टिंग में आप ये एक्सपेक्ट करो कि जितना एक, मैं क्या एग्जांपल देखे तो मान लीजिए आप, मैं आपको अभी एक्सपेक्टेशन बता रहा हूँ, पहले महीने अगर आप चाहते हो तो एक्सपेक्टेशन इतना रखो कि मैं स्टार्टिंग में महीने में पाँच से छः हज़ार ही रुपये इसमें कमा पाऊंगा। क्योंकि अगर आप ज़्यादा कैपिटल लेके आए स्टार्टिंग में तो आपके लॉस ही होने वाले कुछ महीने, मतलब ट्रेडिंग का फेज कैसा होता है मैं आपको वो एक बार बता देता हूँ, आपको बाद में हेल्प करेगा। मान लीजिए आपने यहाँ एक ग्राफ बनाता हूँ मैं, ठीक है, यहाँ पर ये टाइम का ग्राफ है और ये आपका कैपिटल का ग्राफ है, ठीक है। तो बेसिकली मान लीजिए ये जीरो कैपिटल है, यहाँ पर इसको पहले मैं डिलीट करता हूँ, मैं आपको एक ग्राफ समझाता हूँ। मान लीजिए ये वाला जीरो कैपिटल है, यहाँ पर कैपिटल जीरो, तो आप कुछ कैपिटल लेके आओगे मार्केट में। मान लीजिए यहाँ पर आप कुछ कैपिटल लेके आए, कुछ भी अमाउंट है, ट्वेंटी थाउजेंड मान लेता हूँ मैं आपको। तो पहले स्टार्टिंग में यही होने वाला है, आपका कैपिटल ड्रॉ डाउन ही होने वाला है, यहाँ पे नीचे ऊपर जाएगा, नीचे चलते जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा क्या, और आप कल सिर्फ लॉसेस ही होंगे, थोड़ा प्रॉफिट फिर लॉस, फिर धीरे धीरे बाद जब होगा तो धीरे धीरे आपका हल्का प्रॉफिट फिर लॉस, प्रॉफिट लॉस, ऐसे ऐसे आपका चलना शुरू होगा, ठीक है, ऐसे आपका चलते रहेगा, पर आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन पाएंगे। और फिर जब आप सारी चीज़ें कर लोगे, मार्केट में थोड़ा टाइम स्पेंड कर लोगे, उसके बाद ये वाला घर ग्राफ शुरू होना होगा और ये ऊपर चलते ही जाएगा, ये ऊपर ही चलते जाएगा। तो इस वाले फेज़ को आप देखते हो और आपको लगता है आप स्टार्टिंग से इस फेज़ में आ सकते हो, नहीं, आपको इस फेज़ से गुजरना ही पड़ेगा, ये जो स्टार्टिंग वाला फेज़ है। तो बेसिकली यही एक जर्नी रहती है सारी, तो आप इसके लिए रेडी हैं, अगर आप रिस्क लेने के लिए रेडी हैं। और ये काफ़ी हेक्टिक काम है, ट्रेडिंग काफ़ी हेक्टिक काम है। तो अगर आपको लग रहा है घर बैठ के आराम से आप पैसे कमाओगे, आप जो भी काम अभी कर रहे हो उसको छोड़ के, तो ऐसा नहीं है, ये काफ़ी हेक्टिक काम है, इसमें आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ सकते हैं, आप बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो सकते हो, प्रॉब्लम प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं। मैं आपको डीमोटिवेट नहीं कर रहा, मैं बस आपको ये बता रहा हूँ आप इस सब चीज़ के लिए रेडी रहिए। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, ये वीडियो बिगिनर्स के लिए थी, बाकी और कुछ मैं लर्निंग वो प्राइस एक्शन के ऊपर और स्टॉप लॉस ट्रेलिंग के ऊपर कुछ प्लान कर रहा हूँ मैं, उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। स्टॉप लॉस प्लेसमेंट के ऊपर भी वीडियो प्लान कर रहा हूँ मैं, बना रहा हूँ, मतलब पाइपलाइन में है वीडियो, कुछ दिनों में उसको भी पब्लिश कर दूंगा। तो आप बस बने रहिए, कोई सजेशन या फीडबैक हो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.